हेलो ब्रिवान नेहा किचन कॉन्न में आपका भौध भौध स्वागत हैं आज है बहुला चूद इसे संकटा चतूपती ब्रत भी बोलते हैं तो आज हम गड़ेश भगवान को प्रसाद चराने के लिए सिघाडे के आठे का कत्रा बनाएंगे तो चलिए देखते हैं हम इसे क जैसे बनाते हैं तो अब हम एक कड़ाई में दो चमच के करीब देशी घी डालके उसे चूली में रख देंगे और उसमें सिघाडे का आठा डाल देंगे और अब हम इसे गोल्डेन ब्राउन होने तक भून लेंगे इसे हमें लगातार चलाते हुए भूनना है नहीं तो ये नीचे से लग जाएगा और सिघाडे का आठा जो हमारा जल जाएगा इसे भूनने में लगभग 10 मिन्ट का समय लगा है और आप देख सकते हैं ये गोल्डेन ब्राउन हो चुका है तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे ताके इसमें लम्स ना बने और इसका हमें एक गोल बना के तयार करना है जैसे हम कड़ी का गोल बनाते हैं ना कड़ी बनाने के लिए ठीक कुसी प्रकार हमें इसका भी एक गोल बना के तयार करना है तो अब हम इसे कड़ाई में वापिस डाल देंगे घोल के और अब हम इसे दुबारा चूले में रख देंगे और अब हम इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे जब तक यह गाढ़ानी हो जाता है आप इसकी कंसेस्टेंसी देख सकते हैं कि यह कितना पतला है तो अब हम इसमें सक्कर डालेंगे तो सक्कर की जो क्वांटिटी है जितना हमारा सिहाडे का आटा होता है उसमें ही हमें डालनी है अगर आप मीठा कम खाना पसंद करते हैं तो सक्कर आप कम डाल सकते हैं तो यह देखिए फ्रेंट्स इसे लगाता चलाते हुए 15 मिनट हुए हैं और यह देखिए इसका एक गाढ़ हम मिक्स बनके तैयार हो गया है तो अब हम एक ठाली में थोड़ा सा गी लगा लेंगे और इसमें इसे फैला के देखेंगे अगर यह ठंडा होने में आसानी से निकल आता है तो इसका मुख्ण यह बिल्कुल रेदी है हमारा मिक्स तो चले अब हम देख लेते हैं तो इसका हम कत्रा बना रहे हैं इसे हमार सब्क Loyal I'm a noise और इसे ठंड़ा होने। पीशेस कट कर लेना है उसके हमें अब बीशेस कट कर लेंगे आप इसे खितना थे शू oben तेस्टी लगता है आप इस एक बार जरूर बना के ट्राइब करें और बहुत ही आसानी से बनगे तयार हो जाता है चलिए अब मैं आपको पूजा की भी कुछ ग्लिप्स दिखा देती हूं यह एक गुछाम करें छुछाम करिक अ कर 노 व देती हुआ हुआ शुआ झाल खुछाम कर दो जा दो पिए हुआ इपक बार ब ineूब कि बोंगे, बहाते पोने में जाइ आटे-ाई आटार ह Ubys vors भूप यह नही कि नहीं आटिंट कि झाल झाल झाल